Welcome friends, Abhyas online class की इस नए वीडियो में मैं कृष्णा आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की इस नए वीडियो सेशन में मैं फिर से लेकर के हाजिर हूं आप सभी के लिए छत्तीसगढ़ में आई हुई भर्ती के old question paper से रिलेटेड और साथ ही साथ दोस्तों उसमें पूछे गए महत्वपूर्ण प्रश्नों के वस्तुनिष्ठ के साथ। दोस्तों हमारा आज का महत्वपूर्ण टॉपिक है विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्न, उष्मा की जो है ताप और उष्मा की जिससे रिलेटेड है, और दूसरा जो हमारा दोस्तों रासायनिक टेबल से, जिसे हम तत्वों का आवर्त सारणी भी कहते हैं या फिर उनका वर्गीकरण कहते हैं। तो हमारा आज दो टॉपिक इसमें कवर करने वाले हैं, उसमें से कुछ कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न को देखने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और प्रश्नों की ओर चलते हैं। तो हमारा आज का तीसरा टॉपिक है दोस्तों उष्मा और ताप। अगर आपने पहला टॉपिक नहीं देखा है जिसमें हमने जीवों का वर्ग विकास के बारे में बात किया है, दूसरे टॉपिक में हमने अम्ल और क्षार और लवण के बारे में बात की है, हमारा तीसरा टॉपिक है उष्मा और ताप का। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और आगे चलते हैं, एक एक करके सभी प्रश्नों को देखते हैं। तो देखिए सबसे पहले हमारा प्रश्न प्रश्न है दोस्तों कि ठोस में रेखीय क्षेत्रीय और उसका आयतन प्रसार का अनुपात क्या होता है। तो किसकी बगले बात कही जा रही है दोस्तों, ठोस के लिए कही जा रही है। तो आप सभी को भी याद रखना है कि जो ठोस होता है उसमें रेखीय, क्षेत्रीय और आयतन, इन तीनों का जो प्रसार होता है उनका जो अनुपात होता है एक अनुपात दो अनुपात तीन के अनुपात में होता है। तो आप इसको याद रखिए, एक अनुपात दो अनुपात तीन। अगर प्रश्न में इसको ही घुमा देता है अलग से तो ठोस का जो है आयतन क्षेत्रीय रेखीय प्रसार अनुपात कितना होता है, तो यहीं पास ये बदल जाएगा, तीन अनुपात दो अनुपात एक हो जाएगा। ठीक है, तो आपको याद रखना है रेखीय, क्षेत्रीय और आयतन, मतलब एक दो तीन होता है। ठीक है, और इसमें अगर इसको नाम को बदल देगा तो यहाँ पास रेशियो भी परिवर्तित हो जाएगा। ठीक है, इस चीज़ को आप ध्यान रखिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वस्तु ए तथा वस्तु बी, इन दोनों में वस्तु ए की विशिष्ट ऊष्मा वस्तु बी की तुलना में कम है। वस्तु बी की तुलना में कम है, मतलब ए की विशिष्ट ऊष्मा क्या है दोस्तों, बी की तुलना में कम है। किसके पास विशिष्ट ऊष्मा कम है, तो ए की विशिष्ट ऊष्मा वस्तु बी की तुलना में कम है। तो विशिष्ट ऊष्मा किसकी ज़्यादा है, बी की ज़्यादा है। तो ऑप्शन देख लेते हैं आगे क्या बोल रहा है। वस्तु ए जल्द गर्म हो जाएगी, वस्तु बी जल्द गर्म हो जाएगी, या फिर दोनों वस्तुएं समान रूप से गर्म होगी, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसके लिए करेक्ट आंसर जो हो जाएगा दोस्तों वो क्या हो जाएगा कि आपका जो वस्तु ए है वो जल्दी गर्म होगा। जिसका विशिष्ट ऊष्मा का मान कम होता है दोस्तों वो जल्दी गर्म होती है। इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। ठीक है, तो यहाँ पर वस्तु ए जो है जल्दी गर्म हो जाएगी। ठीक, किसकी तुलना में, वस्तु बी की तुलना में। तो कौन सा वस्तु धीरे से गर्म होगा बोला जाएगा तो प्रश्न में, तो ऑप्शन नंबर बी, मतलब जो बी है, वस्तु बी जो है वो जो है धीरे से गर्म होगा। इस तरीके से ऑप्शन देखने को मिल सकता है। ठीक है, तो आप क्वेश्चन को समझिए अच्छे से ताकि आप उस हर तरीके का प्रश्न जो अगर पूछा जाए तो आप आसानी से बना सकेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नीचे दिए गए वस्तु में से कौन सी वस्तु सबसे अच्छा उष्मा का जो है उष्मा चालक है। दोस्तों यहाँ पर उष्मा चालक नहीं है। ठीक है, उष्मा चालक नहीं है, आप इसको नोट कीजिएगा। लोहा, एस्बेस्टॉस, कांच या लकड़ी। तो आप सभी को पता होगा दोस्तों कि लोहा तो है उष्मा का क्या है, सुचालक होता है। ठीक है, उष्मा का चालक होता है। कांच जो है कुचालक होता है, लकड़ी भी कुचालक होता है, एस्बेस्टॉस भी जो है कुचालक होता है, लेकिन ऊष्मा का अच्छा से कुचालक जो है वो कौन होता है, एस्बेस्टॉस होता है, ठीक है। तो यहाँ पास option number B correct answer हो जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों अगर हम लोग देखें लकड़ी, लकड़ी भी ऊष्मा का क्या होता है, कुचालक होता है, कांच भी होता है, ठीक है। लेकिन सबसे ज़्यादा बोल रहे हैं ना, सबसे अच्छा बोल रहे हैं, तो ऑप्शन के आधार पर हम बताएंगे कि एस्बेस्टॉस क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रश्न दिया हुआ है, नीचे दी गई वस्तु में से ऊष्मा का संचार संवहन द्वारा नहीं होता है। संचार जो है संवहन के द्वारा नहीं होता है बोल रहा है, ठीक है। जिसमें ऊष्मा का संचार, ऊष्मा का संचार मतलब दोस्तों ऊष्मा जब जो होती है वो एक जगह से दूसरी जगह किस तरीके से जाती है, वो जिसमें से एक का नाम है संवहन। संवहन में क्या होता है वो इसमें नहीं होता है, ठीक है, वही हमको बताना है। ऑप्शन दिया है चाय, पानी, हवा और निर्वात। तो इसके लिए दोस्तों करेक्ट आंसर जो हो जाएगा निर्वात। निर्वात में संवहन के द्वारा जो है ऊष्मा का संचरण नहीं होता है, इसमें जो होता है विकिरण के माध्यम से ऊष्मा का संचरण होता है। किसमें, निर्वात में। अगर हम लोग इसका एग्जाम्पल देखें निर्वात में जो है दोस्तों, तो हमारा जो सूर्य है, सूर्य से आने वाली प्रकाश, उसमें क्या होती है, गर्मी होती है। तो बीच में भाई पृथ्वी आ जाता है ना, पृथ्वी में जब प्रकाश पड़ती है तब हमें ताप का महसूस होता है, लेकिन सूर्य और पृथ्वी के बीच की जो जगह है उसमें तो निर्वात है ना, तो निर्वात से ही होकर के विकिरण जो है प्रवेश करता है, ठीक है। अगर हम लोग बोलें ऊष्मा संचरण के कितने माध्यम होते हैं, किस तरीके से होता है, तो ऊष्मा संचरण के तीन तरीके होते हैं। पहला जो चरण होता है दोस्तों वो होता है चालन का, ठीक है, याद रखिए इसको, प्रश्न पूछा जा चुका है चालन का। दूसरा होता है दोस्तों संवहन का, ठीक है, दूसरा होता है संवहन का, ठीक है। और चौथा होता है दोस्तों विकी सॉरी तीसरा होता है विकिरण का, ठीक है, विकिरण। तो आप इसको याद रखिए, चालन, संवहन, विकिरण के माध्यम से ही ऊष्मा का संचरण होता है। अब इन तीनों में अंतर क्या है, अब देखिए चालन क्या होता है। चालन में क्या होता है, जो ठोस वस्तुएं होती है, जैसे इसके छोटे-छोटे परमाणु हैं या अणु भी मान सकते हो आप। अणु को जब इसमें क्या होता है, जब हम इसको गर्म करते हैं लोहे को, ठीक है, तो लोहे को जब हम इसमें से गर्म करेंगे दोस्तों, तो यहाँ पर क्या होगा, ताप जो है पहले कण को जाएगा और उसके बाद जो है अपना गर्म होने के पश्चात वो अपना ताप किसको देगा, दूसरे परमाणु को देगा। दूसरा परमाणु जो है किसको देगा, वो तीसरे परमाणु को देगा, ठीक है। तो इस तरीके से उसमें जो परमाणु होता है वो अपने जगह से हटे बिना ही दूसरे को क्या करता है, ऊष्मा का स्थानांतरण करता है, ठीक है। वो अपना ताप को ग्रहण करने के पश्चात अपना ताप दूसरे को देता है, तो ये क्या कहलाता है, चालन कहलाता है, ठीक है। क्या कहलाता है दोस्तों, चालन कहलाता है। लेकिन इसी कंडीशन में अगर हम बात करें संवहन के लिए, तो संवहन में होता क्या है कि जब हम ताप देते हैं किसी, लेकिन चालन जो है सिर्फ ठोस के लिए होता है, संवहन के लिए किसके लिए होता है दोस्तों, द्रव और गैस के लिए होता है, ठीक है। तो प्रश्न ये भी पूछा जा चुका है कि चालन किस कौन से पदार्थ में होता है, ठोस, द्रव, गैस, तो ठोस में होता है, ठीक है। संवहन किस में होता है, द्रव और गैस में होता है, ठीक है। अब इसमें कैसे होता है चलिए हम बताते हैं। देखिए कोई आप आ, जो बर्तन लेते हैं उसमें आप क्या कर देते हैं, अ, कोई द्रव पदार्थ भर देते हैं, जैसे पानी भर लेते हैं, ठीक है। तो जब मैं इसमें क्या करूँगा, अ, भरा हुआ है इसको गर्म करूँगा, जब उस वाटर के मॉलिक्यूल्स होते हैं, जब उसमें हम, अ, ताप पड़ता है तो वो अपना ताप एब्जॉर्ब तो करता है, ग्रहण करता है, अवशोषित करता है, लेकिन वो दूसरे को नहीं दे पाता, ठीक है। जैसे ही वो गर्म होता है वहाँ से वो क्या हो जाता है दोस्तों, हट जाता है, वो अणु जो है हट जाता है, उसका जगह जो है कोई दूसरा वाला कण, ठंडा वाला जो मॉलिक्यूल होता है वो आ जाता है और वो गर्म हो जाता है, और वो गर्म होने के पश्चात वो फिर से हट जाता है वहाँ से। तो आपने देखा होगा कि जब द्रव में हम, अ, गर्म करते हैं तो पानी इधर उधर से, अ, अ, हटना या फिर, अ, एक जगह से दूसरे जगह स्थानांतरण होना स्टार्ट हो जाता है। तो इसका रीज़न क्या है, संवहन के ही कारण होता है। आपने देखा होगा कि इंडक्शन में जैसे ही पानी करते हैं तो नीचे का पानी जो है आपको तर मतलब तरल के जैसा देखने को मिलता होता है, लेकिन उसमें का गर्म पानी जो होता है वो अपने जगह छोड़ करके दूसरे जगह में स्थानांतरित होता है, इसी वजह से होता है। और विकिरण क्या होता है, एक जगह से निर्वात की स्थिति में एक जगह से दूसरे जगह आता है, ठीक है। तो इसके लिए करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, चालन मतलब संवहन का किसमें नहीं होता है दोस्तों, मतलब संवहन जो प्रक्रिया नहीं होती किसमें, निर्वात में नहीं होती, ठीक है। देखिए चाय जो है द्रव है, पानी भी द्रव है, हवा भी क्या है, एक प्रकार का, अ, जो है, अ, गैस के अंतर्गत आ जाता है, ठीक है। तो वह संवहन किसमें होता है, चाय, पानी, हवा में होता है, निर्वात में नहीं होता है, ठीक है। तो ये था दोस्तों आपका ऊष्मा संचरण के बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक, ठीक है, जिसमें मैंने चालन, संवहन और विकिरण के बारे में बताया है। एक और इसमें महत्वपूर्ण टॉपिक होता है दोस्तों कि आप जो है ताप को सेंटीग्रेड में जो है उसको फ़ारेनहाइट में बदलिए या फिर फ़ारेनहाइट को, अ, कैलो, अ, केल्विन में परिवर्तित कीजिए। तो इस समय जो है आप इस तरीके के भी प्रश्न, प्रश्न को वो हल कीजिएगा, वहाँ से भी प्रश्न पूछा जाता है। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है दोस्तों तत्वों का आवर्त वर्गीकरण, जहाँ पास से प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है। चलिए इससे, अ, प्रश्न देख लेते हैं, किस तत्व का आवर्त सारणी में स्थान निश्चित नहीं है। तो आप सभी को पता होगा दोस्तों कि आवर्त सारणी में 104 से 108 जो है आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो उनमें जो है दोस्तों हाइड्रोजन का जो स्थान है वो निश्चित नहीं है, क्योंकि अगर हम लोग बात करें उसके इलेक्ट्रॉन की, तो उसके पास सिर्फ एक ही इलेक्ट्रॉन होता है, ठीक है, और नाभिक में सिर्फ एक ही प्रोटॉन होता है, ठीक है, तो उसके पास न्यूट्रॉन नहीं होता, ठीक है। इस कंडीशन में क्या होता है, उसके प्रॉपर्टीज़ भी बहुत ही डिफरेंट होता है और बहुत सारी चीज़ों से मिलता है, लेकिन बाकी गुण उसमें से नहीं मिलता, तो उसको वर्ग में रखने के लिए थोड़ी सी, अ, जो है, अ, दिक्कत हुई, इस वजह से उसको क्या है स्थान निश्चित नहीं किया गया है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, मेंडलीफ की आवर्त सारणी तत्वों को स्थापित किया गया है। तो मेंडलीफ जो है दोस्तों सबसे पहला आवर्त सारणी जब प्रस्तुत किया था वो किस आधार पे किया था, तो सबसे पहले जो मेंडलीफ आया था वो जो है उसके परमाणु भार के वृद्धि क्रम के आधार पर के ही उसको जमाया हुआ था। कौन? मेंडलीफ। लेकिन अभी बात करें आवर्त सारणी अभी वर्तमान में ठीक है, अभी जो वर्तमान सारणी जो चलती है दोस्तों वो परमाणु संख्या में वृद्धि के आधार पर चलती है, तो ऑप्शन नंबर जो स है वो आधुनिक के आधार पर है। ठीक है, लेकिन मेंडलीफ जो है पुराना है, तो उनके आधार पर किसके आधार पर रखा गया था? परमाणु भार के आधार पर रखा गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आधुनिक आवर्त नियम जो है प्रतिपादित किसने किया है? मतलब आधुनिक आवर्त सारणी जो है किसके द्वारा लाया गया है? ठीक है, तो ये लाया गया है मोसले के द्वारा। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी इसके लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो मोसले जो है उन्हीं ने जो है परमाणु क्रमांक के आधार पर सभी तत्वों को अरेंज किया है। ठीक है, जिसमें एस, पी, डी और एफ इन चारों ब्लॉक्स में क्या कर दिया गया है, इसको बांटा गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। समूह में ऊपर से नीचे जाने पर जो है धात्विक गुण क्या होता है? तो आपने देखा होगा दोस्तों एस ब्लॉक का होता है, पी ब्लॉक का होता है और डी ब्लॉक का होता है और एफ ब्लॉक का होता है आवर्त सारणी में। तो यहाँ पर हम कोई भी आवर्त सारणी में ऊपर से नीचे जाते हैं, जिसे हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, वर्ग कहते हैं। ठीक है, कोई भी वर्ग। ठीक है, तो जब हम ऊपर से नीचे आते हैं दोस्तों तो उसमें क्या होगा, उसका धात्विक गुण पूछ रहा है, तो धात्विक गुण सिंपल सी बात है दोस्तों, वो क्या होगा, बढ़ेगा। तो ऑप्शन नंबर सही इसके लिए क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। प्रश्न है दोस्तों, सोडियम, लिथियम और पोटेशियम के आकार का बढ़ता हुआ क्रम कौन सा होगा? हम उसके आकार को लेकर के बात कर रहे हैं दोस्तों, तो सबसे छोटा वाला कौन सा होगा? अब अगर आपको पीरियोडिक टेबल पता है तो आप इसको आसानी से चुटकियों में बिना देरी किए आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। बस उसका परमाणु क्रमांक आपको ही पता होना चाहिए, आप उसको अरेंज कर सकेंगे। अगर हम लोग देखें दोस्तों सोडियम, सोडियम का परमाणु क्रमांक कितना होता है, ग्यारह होता है। लिथियम का परमाणु क्रमांक कितना होता है दोस्तों, हाइड्रोजन, हीलियम, लिथियम, मतलब कितना होता है, तीन होता है। अब पोटेशियम का कितना होता है दोस्तों, आप मुझे कमेंट करके बताइए। ठीक है, पोटेशियम का परमाणु क्रमांक कितना होता है, बहुत ही सिंपल सा प्रश्न है दोस्तों। ठीक है, आप मुझे बताएंगे। तो आप सभी को पता होगा कि सबसे कम किसका है, लिथियम का, तो हम सबसे पहले लिथियम को रख दिए। लिथियम के बाद किसका आया दोस्तों, ग्यारह नंबर सोडियम का आया, तो हम लोग किसको रख दिए, सोडियम का। उसके बाद जो है आता है किसका, पोटेशियम का, तो हमको कहाँ रख दिए, पोटेशियम को रख दिए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, पहला नंबर का लिथियम सबसे छोटा है, उसके बाद जो है उसका आकार किसका दोस्तों, उस, सोडियम का आकार, सोडियम के बाद किसका आएगा, आपका पोटेशियम का आकार। ठीक है, तो इस तरीके से इसी क्रम में आपको देखने को मिल जाएगा। तो ऑप्शन नंबर इसके लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा। वीडियो कैसा लगा दोस्तों कमेंट करके जरूर बताइए। जो चीज़ समझ नहीं आ रहा है उसको जरूर पूछ लीजिए दोस्तों, क्योंकि इसी तरीके का प्रश्न जो है कॉम्पिटिशन एग्जाम में पूछे गए हैं। और ये जो मैंने वस्तुनिष्ठ बताया है वो आपको पूरा देखने को मिलेगा नौ दसवीं के क्वेश्चन में। ठीक है, ये आपने वर्ड नहीं देखा होगा पार्ट वन में, जिसमें मैंने अम्ल क्षार और जीवों के विकास के बारे में बताया है, पूरा डिटेल में क्लास लिया हूँ, तो आप उसको भी जरूर देख लीजिएगा। प्लेलिस्ट में उसको सजो करके रखा है। ठीक है, और वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए। वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आता है जरूर ऑन कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नए वीडियो में नए जानकारी के साथ। Take care, all the best, जय हिंद।